जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, studyforcivilservices का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप studyforcivilservices के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेस करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप Gyan sir जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। Gyan sir लिखना है, normally Gyan sir, small letter में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ Gyan sir, G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है, तो 20% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का studyforcivilservices में। <clears throat> ये क्लास है हमारी इन्वायरमेंटल साइंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की, और इसमें हम ऑलरेडी जो है चार पांच वीडियोस बना चुके हैं जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनके बारे में। आज हम आगे आगे बढ़ेंगे और लास्ट क्लास में टॉपिक हमने देखा था वो देखा था ग्रीन मफलर। चलिए आगे देखते हैं। अगला फैक्ट है हमारे पास, हवा में तैरते हुए श्वसनीय सूक्ष्म कणों का आकार पाँच माइक्रोन से कम होता है और ये हमारी सांस के साथ हमारे फेफड़ों तक चले जाते हैं। तो बहुत बार ये जो है हानिकारक भी होते हैं, टीबी जैसी बीमारियों को जन्म दे देते हैं। सरसों के बीज के अपमिश्रक के रूप में सामान्यतः अर्मीमोन के बीज का प्रयोग किया जाता है। हीलियम एक अक्रिय तथा अज्वलनशील गैस जिसका प्रयोग मौसम संबंधी प्रेक्षण करने के लिए गुब्बारों को भरने में करते हैं। पोषण राष्ट्रीय संस्थान हैदराबाद में है। भारत का वन्यजीव संस्थान देहरादून में है। आयुर्वेद का राष्ट्रीय संस्थान जयपुर में है। National institute of naturopathy Pune Maharashtra में है। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान भोपाल में है। केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान जोधपुर में है। Indian institute of ecology and environment New Delhi में है। इसकी स्थापना विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून उन्नीस सौ अस्सी के अवसर पर की गई। पर्यावरण सूचना प्रणाली का जनसंख्या तथा पर्यावरण केंद्र आईआईपीएस मुंबई में स्थित है। लिपस्टिक में सीसा पाया जाता है। शीतल पेय में ब्रोमीनित वनस्पति तेल और चाइनीज फास्ट फूड में मोनोसोडियम ग्लूटामेट का संभावित अवांछनीय प्रयोग होता है जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। सोडियम ग्लूटामेट की अगर हम बात करें तो कुछ दिन पहले हो सकता है, काफ़ी मुझे लग रहा है एक डेढ़ साल हो गया इस चीज़ को, काफ़ी ऐड आया था कि आशीर्वाद की जो आटा होता है, जो पैकेट वाला आटा हम लोग खरीदते हैं, उसको बिल्कुल अगर आप पानी में धोगे तो रबड़ जैसा हो जाएगा। इसके लिए काफ़ी नेगेटिव कैंपेन चला था, जो पैकेट वाले आटा आते हैं आज जैसे आशीर्वाद वगैरह, तो उसको लेकर के काफ़ी नेगेटिव कैंपेन चला था कि ये क्या चीज़ें, लोगों ने वीडियो बना करके इसके बारे में काफ़ी बताया। बाद में फिर उन्होंने इसका स्पष्टीकरण दिया कि ये जो है ये आटे में, गेहूँ में पाए जाने वाला सोडियम ग्लूटामेट है, इसकी वजह से ये जो है रबड़ जैसा बन जाता है। तो ये उस समय काफ़ी चर्चा में रहा था। चलिए आगे बढ़ते हैं। आईयूसीएन की परिभाषा के अनुसार किसी प्रजाति को तब विलुप्त माना जाएगा जब वह अपने प्राकृतिक आवास में पिछले 50 सालों से ना देखी गई। यानी अगर कोई भी आ, कोई भी प्रजाति अपने प्राकृतिक आवास में 50 साल से नहीं देखी गई है तो हम उसे मान लेंगे कि वो विलुप्त हो गई है। एकीकृत कीट प्रबंधन में कीटों के खिलाफ व्यवहारिक, भौतिक, यांत्रिक, रासायनिक और जैविक तरीकों जैसे उपायों को शामिल करना शामिल है। अगला फैक्ट देखिए, भारत का सबसे पूर्वी राष्ट्रीय उद्यान है नामदफा, जो अरुणाचल प्रदेश में है। <clears throat> सबसे उत्तर में आपको मिलेगा दाचीगाम, जम्मू कश्मीर में। सबसे पश्चिम मिलेगा मरीन कच्छ की खाड़ी गुजरात में, और सबसे दक्षिण में मिलेगा गैलिथ बे राष्ट्रीय उद्यान अंडमान और निकोबार में। मुख्य भूभाग में भारत का सबसे दक्षिणी राष्ट्रीय उद्यान मन्नार की खाड़ी में है, <clears throat> तमिलनाडु में। डिब्रू सैखोवा जैवमंडल रिजर्व भारत का सबसे छोटा जैवमंडल रिजर्व है, जो कि पड़ता है असम में, ध्यान रखना। भारत का सबसे बड़ा जैवमंडल रिजर्व कच्छ जैवमंडल रिजर्व है, जो कि <clears throat> गुजरात में है। मन्नार की खाड़ी बायोस्फीयर रिजर्व भारत का पहला मरीन बायोस्फीयर रिजर्व है, जो कि तमिलनाडु में है। लियोपोल्ड मैट्रिक्स पर्यावरण अधिप्रवास की आकलन विधि का नाम है। मोनोक्लाइमैक्स सिद्धांत एफ ई क्लेमेंट्स द्वारा प्रतिपादित किया गया था। भारत की शहरी वेधशाला नई दिल्ली में स्थित है। प्राथमिक ऊर्जा स्रोत अर्थात जो सीधे वास्तविक संसाधन से प्राप्त होते हैं को दो समूहों में विभाजित किया जाता है, गैर नवीकरणीय और नवीकरणीय। <clears throat> मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि नवीकरणीय क्या होते हैं और गैर नवीकरणीय क्या होते हैं। नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत वो होते हैं जो अक्षय ऊर्जा स्रोत होते हैं, कभी समाप्त नहीं होते हैं, आप कितना भी यूज़ कर लीजिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, जैसे सौर ऊर्जा है, पवन ऊर्जा है। <clears throat> और दूसरे होते हैं अनवीकरणीय या गैर नवीकरणीय, जो केवल एक बार इस्तेमाल आ सकते हैं, जैसे पेट्रोल, डीजल, कोयला इत्यादि। प्राथमिक ऊर्जा सीधे तौर पर कोयला, लिग्नाइट, क्रूड पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस आदि के रूप में प्राप्त किया जाता है। भारत में मिट्टी बचाओ आंदोलन कहां से शुरू हुआ? ध्यान रखना, दरभंगा से शुरू हुआ था, बिहार में। समुदायों का पूर्ण क्रम जो क्रमशः एक निश्चित स्थान पर बदलता है उसे सीयर कहा जाता है, ध्यान रखना। आगे देखो, फायर अलार्म में फोटोसेल का यूज करते हैं। राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम केंद्र सरकार द्वारा 2019 में शुरू हुआ। वर्ष उन्नीस सौ सतासी में संयुक्त राष्ट्र में पर्यावरण से संबंधित एक रिपोर्ट लगाई गई और उस रिपोर्ट का जो शीर्षक था वो था अवर कॉमन फ्यूचर।
ये जो रिपोर्ट थी ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट को लेकर के लगाई गई थी, ध्यान रखना। और लास्ट पॉइंट देख लीजिए इस वीडियो का। उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित पुस्तक साइलेंट स्प्रिंग आई, जिसने विश्व के पर्यावरणीय आंदोलन को गति दी। इसके लेखक कौन है? ध्यान रखना, इसके लेखक हैं रेचल कार्सन। तो ये हुआ आज का छोटा सा वीडियो। अगली जो हमारी क्लास होगी वो होगी एसडीजी के ऊपर, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के ऊपर, इन पे हम चर्चा करेंगे और जो भी हमारे सत्रह सतत विकास लक्ष्य हैं इनकी हम बात करेंगे। तो मिलते हैं साथियों अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।